नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर बेहद स्वागत है। दोस्तों, आज हम saaraakash का पार्ट नाइन एंड टेन को कवर करने वाले हैं। और अगर इससे पहले के वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा, आप वहां से जाके उन सारे वीडियोस को क्लियरली देख लीजिएगा ताकि आपको ये वाला पार्ट अच्छे से समझ में आए। और इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस मैं इस वीडियो में दूंगा। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक रहेगा, अगर आपको आंसर नहीं मिल रहा है तो आप वहां से जाके उन वीडियोस को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्रेस कर लें बेल आइकन, ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए आज हम पार्ट नौ का सारांश पढ़ेंगे। ये कुछ ऐसे शुरू होता है। आखिरी पेपर करके समर जब हॉल से निकला तो उसकी तबीयत हल्की और खुश थी। पेपर अच्छे हो गए थे। दिवाकर ने सिनेमा देखने की सलाह दी और कहा, आज हम दिखाएंगे और अगर माताजी राज़ी हुई तो किरण, यानी किरण जो उसकी पत्नी रहती है, उसको भी ले चलेंगे। बेचारी को कब से सिनेमा न देखने न मिला। सोचती होगी अच्छे कुएं में आ फंसी। दिवाकर ने शाम को आने को कहा। इसका मतलब कि दिवाकर समर से कह रहा है कि आज वो सिनेमा दिखाएगा और अगर माताजी राज़ी हुई तो अपनी पत्नी किरण को भी ले जाएगा। समर घर आया तो उसे पता चला कि मुन्नी के पति उसे लेने आए हैं और बाबूजी की उनसे बातें हो रही हैं। दो ढाई साल तक सुध न ली, अब क्या लेने आए हैं। इतना मारा पीटा कि उसके शरीर में अभी तक निशान बने हुए हैं। ऐसा आ, समर सोचता रहता है कि दो ढाई साल बीत गए, अभी तक उसका ख्याल नहीं आया, तो अब क्या करने आए हैं। और आज उनको आते देखकर सभी हक्के बक्के रह गए। बैठक में बाबूजी और उनके दामाद की गंभीरता पूर्वक बातें चल रही थी, मतलब बाबूजी और मुन्नी के पति की। आखिर मामला क्या है जानने के लिए घर के सभी लोग पास घिर आए। बाबूजी दामाद की खुशामद और माफ़ी मांगने पर संतुष्ट हो गए और रात को खाना इत्यादि खिला दिया। और बाबूजी ने अम्मा को बताया कि कल मुन्नी जाएगी सुबह दस बजे की गाड़ी से। सारे घर में सन्नाटा छा गया। अम्मा झुझला कर बोली, बैठो तो सही, कुछ बताओगे भी कि बड़े आए कल मुन्नी जाएगी, ऐसा क्या आफत आ गई है अब निपूते पर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे निपूते का मतलब तो ये होता है कि जिसको पुत्र ना हो, आ, लेकिन यहाँ पे जो मुन्नी की मम्मी रहती हैं यानी अम्मा जी, वो अपने दामाद को ऐसे ताना मारने के वे में बोलती हैं। और अम्मा जी कह रही हैं कि दो साल कहाँ तक कहाँ थे। मुन्नी एक और दीवार से लगी पहले ही बैठी थी। भाभी भी बच्ची को सुलाकर आ गई। प्रभा नहीं दिखाई दी। बाबूजी ने बताया कि वह यानी दामाद बहुत माफ़ी मांग रहा है, अब कभी कोई शिकायत नहीं आएगी। बिरादरी का दंड भुगतने को भी तैयार है। जो औरत उसने अपने घर में रखी थी वह सब कपड़े जेवर समेट कर चंपत हो गई। चंपत हो गई का मतलब है कि भाग गई।
कुंवर ने मुन्नी को ना भेजने की राय दी। अम्मा जी की भी वही राय थी। बाबूजी ने विश्वास दिलाते हुए कहा, भाई वह कसम खा रहा है, विश्वास दिलाता है। बातों से भी लगता है कि वह अब उसे समझ आ गई है। धीरज की माँ, हो गई गलती एक बार, अब क्या कोई ज़िंदगी भर यही करता रहेगा? इस उम्र में आदमी से गड़बड़ हो जाती है, होश नहीं रहता। हमने उससे सारी बातें साफ साफ कर ली हैं, अम्मा नहीं मानी। उसी तरफ लापरवाही से बोली, तुम्हारी बातों का क्या है, जिसने जैसा समझा दिया वैसा ही मान लिए। इस बात पर बाबूजी को गुस्सा आ गया। उन्होंने यह स्पष्ट कर दिया कि वे मुन्नी को ज़िंदगी भर तो नहीं रख सकते घर में, इससे अच्छा मौका फिर नहीं मिलेगा। यह सुनकर मुन्नी फूट फूट कर रोने लगी। भाई साहब ने हमदर्दी से पूछा मुन्नी से कि वह अपने रोने का कारण बताए। समर को मुन्नी के प्रति घर वालों के उपेक्षित व्यवहार अच्छे नहीं लग रहे थे। वह सोच रहा था कि मुन्नी को वह अपने पास रखेगा। मुन्नी ने बाबूजी से रोते हुए कहा, बाबूजी मैं किसी का बर्तन चौका कर लूँगी, पीस कूट लूँगी, पर मुझे वहाँ न भेजें उनके साथ। बाबूजी ने मुन्नी को समझाते हुए कहा, पगली हुई है बेटी, हम लोग क्या कोई गैर हैं? तू आधी रात को यहाँ आ जाइयो, कोई ऐसी वैसी बात देखी तो। यह तेरा घर पहले है, हमारा बाद में, पर तू इस बार तो मान जा, अब कोई बात ना होगी। मुन्नी बिलक बिलक कर रोते हुए बोली, नहीं बाबूजी नहीं, मुझे उस कुएं में मत ढकेलो बाबूजी। बाबूजी ने फिर उसकी उससे सांत्वना दी, लेकिन मुन्नी को किसी तरह धीरज नहीं बंध रही थी। वह निरंतर रोए जा रही थी। बाबूजी के सामने किसी की भी नहीं चली। आखिर में मुन्नी को वहाँ भेज दिया गया। अगले दिन सुबह मुन्नी को विदा कर दिया गया। सभी की आंखें उस समय नम थी। प्रभा से लिपट कर मुन्नी इस तरह रो रही थी मानो जन्म जन्म से विदा ले रही हो। सभी को मुन्नी के जाने पर दुख हो रहा था, पर समर को अत्यंत दुख हो रहा था। वह अपनी कोठरी में किवाड़ बंद करके बैठ गया। मुन्नी के जाने के बाद पूरे घर में उदासी सी छा गई थी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा पार्ट नाइन ख़त्म होता है। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पे विजिबल हो रहे हैं। ट्राई करें कि आप इनके आंसर्स दे सकें, और या तो फिर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगा, वहाँ पे इसके आंसर्स मिल जाएंगे और आप आंसर्स वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पार्ट टेंथ। तो फ्रेंड्स, पार्ट टेंथ का सारांश कुछ ऐसे शुरू होता है। समर खाना खाकर दिवाकर के यहाँ से निकला तो ग्यारह बज चुके थे। यह तो निश्चित था कि घर पर डांट पड़ेगी। कोहरा गलियों में छाया हुआ था। रात के दस बजे सिनेमा समाप्त हुआ था। दिवाकर की पत्नी भी हमारे साथ गई थी। हमारे साथ मतलब समर के साथ। समर के कपड़े उनके कपड़ों के सामने नीचे दर्जे के दिख रहे थे। अपनी उठी हुई चोटी खोलकर उसने बालों से ही मिला ली थी। दिवाकर ने उससे पूछा कि अब क्या करना है। समर के भाई साहब चाहते थे कि वो रिजल्ट आने के बाद वह कोई नौकरी करे। ये तीनों चलते चलते ऐसी बातें कर रहे थे।
उनको लग रहा था कि दिवाकर की माताजी तो खूब नाराज़ हुई होंगी। किरण ने उपेक्षा से कहा, कहाँ तक दिन रात मरे, छह महीने में एक बार सिनेमा आए हैं, अगर अब भी उन्हें गलतियाँ हैं दिखाई दे रही हैं तो हम क्या करें। दिवाकर ने समर को अपनी पत्नी को मिलाने के लिए कहा। मतलब दिवाकर जो है वो समर को कहता है कि कभी प्रभा को भी ले आओ मिलने। समर ने कहा कि इस समय तो वो मायके गई है, अगली बार आएगी तो ज़रूर मिलवाऊंगा। और समर झूठ बोलता है कि वो मायके गई है, जबकि वो अपने घर ही रहती है प्रभा। आगे है, समर और भाई साहब भीतर गए तो देखा बाबूजी दुर्वासा का रूप धारण किए थे और प्रभा अपराधिनी की मुद्रा में खड़ी थी। वह छत पर बैठकर दाल बीन रही थी। बाबूजी को ये बातें बिल्कुल पसंद नहीं आई। बाबूजी ने बताया कि मोहल्ले में ही पांडे जी की लड़की भाग गई। धीरज यानी जो बड़े भाई हैं, उन्होंने बताया कि मास्टर के साथ भागी होगी। भाभी ने अपनी बच्ची को गोद में दे दी। अम्मा ने फिर न कहने वाली बात भी कह दी। मतलब समर और भाई साहब जब घर आए तो देखते हैं कि प्रभा एक मतलब अपराधिनी की तरह खड़ी रहती है और बाबूजी उसको डांट रहे रहते हैं। उसका अपराध ये रहता है कि वो छत पे बैठकर दाल बीन रही थी और ये बातें बाबूजी को पसंद नहीं थी, इसीलिए वो उसे डांट रहे थे। इस एक दिन समर फिर सिनेमा देखने चला गया। घर पहुंचा तो अमर ने किवाड़ खोला और कहा कि सब लोग परेशान हो रहे थे, कहाँ चले गए थे। कोठरी में देखा तो खाना रखा था। रिजल्ट आने में अभी दो ढाई महीना थे। भाई साहब का कहना है ये है कि दोस्त से कहकर कभी नौकरी की बातें किया करो। मतलब जो भाई साहब रहते हैं वो समर को बोलते हैं कि अपने दोस्त यानी दिवाकर को बोलकर कहीं नौकरी लगवा लो कि अभी कुंवर भी छोटा है और अमर भी छोटा है, उनको भी पढ़ाना है, घर का खर्च नहीं चल पा रहा है। समर ने दिवाकर से बातें की नौकरी के लिए। मार्च का महीना था, ठंड कम हो गई थी। रात में समर पानी पीने के लिए उठा तो देखा बाहर ओस में सफ़ेद सफ़ेद सा कोई बैठा था। वह प्रभा थी। वह वहाँ बैठकर रो रही थी। वह पानी पीकर लौट आया और अपने बिस्तर पर लेटे लेटे करवटें बदलता रहा और सोचता रहा कि वो बाहर बैठकर क्यों रो रही है। कुछ देर बाद वह फिर बाहर गया और पानी पीकर प्रभा के सामने जाकर खड़ा हो गया और बड़ी हिम्मत करके पूछा, आधी रात को यहाँ बैठकर क्यों रो रही हो? उसे एक बार समर की तरफ देखा, प्रभा ने जो है एक बार समर की तरफ देखा और फिर सिर झुका लिया। समर को अपनी उपस्थिति अनावश्यक और अपमानजनक लगी। मतलब समर को बहुत बुरा लगता है। फिर भी वो उसने दूसरी बार हिम्मत किया और कहा, सुबह रो लीजिए ना, ओस में तबीयत खराब हो जाएगी, अब रात काफ़ी हो गई है। प्रभा ने रुआसे स्वर में कहा, आपको क्या है, आप जाइए सोइए ना। इस बार पल्ला हटाकर उसने सिर उठाया और जैसे तड़प कर कहा, एक साल से कभी आपको चिंता हुई कि मैं मरती हूँ या जीती हूँ? ऐसा क्या खास ज़रूरत आ पड़ी है, आप जाकर सोइए ना। निशक्ति और टूटा हुआ समर उसके सामने बैठ गया। निशक्ति मतलब शक्तिहीन, जिसके पास शक्ति ना हो, वह समर उसके सामने बैठ गया यानी प्रभा के सामने, और सकपकाते हुए कहा, प्रभा तुम मुझसे नाराज़ हो? उसने उसके कंधे पकड़कर कहा, यानी प्रभा ने समर के कंधे पकड़कर कहा, मुझे तुम बताओ, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? क्या कसूर किया है मैंने तुम्हारा? मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ, मैं तुम्हें पसंद नहीं हूँ, तो अपने हाथों से मेरा गला घोट दो, मैं चूँ नहीं कहूँगी। तुम शौक से दूसरी शादी भी कर लो, लेकिन मुझे बता तो दो। यह कहकर वह उसके कंधे पर लिपट गई। समर को खुद भी होश नहीं था कि वह कब रोने लगा। अब समर को अपने हृदय में दुख हो रहा था। उसके, वो सोचता था कि उसके प्रति, प्रभा के प्रति कितने अत्याचार किए गए हैं। कभी यह जानने की कोशिश भी नहीं की कि वो अभी तो जान है। अपने किए का पश्चाताप क्या किसी रूप में नहीं हो सकता? समर उसे वहाँ से उठाकर अपनी कोठरी में ले आया। सारी रात दोनों बिल्कुल नहीं सोए। किसी के जगाने से पहले ही वह उठकर बाहर चली गई। जाते हुए उसने दूसरी ओर मुंह करके इतना कहा, मुझे एक पोस्ट कार्ड दे दीजिए, मैं बहुत दिनों से खत लिखना चाहती थी अपनी माँ को, पर पैसे नहीं थे। तो फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे पार्ट टेन ख़त्म होता है और पार्ट टेन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे विजिबल हो रहे हैं। ट्राई करें कि आप इसका आंसर्स दे पाएँ, और या तो फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे आपको आंसर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से आंसर्स डाउनलोड भी कर सकते हैं। और पार्ट नाइन्थ या टेंथ से को, रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पे आपको डाउट है तो आप हमें कमेंट करें। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो Subscribe करें हमारे चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले।
तो दोस्तों, saaraakash का सब पार्ट यहाँ पे ख़त्म होता है जितना भी आपके सिलेबस में रिक्वायर था। और पर्सनली हमें तो ये स्टोरी काफ़ी पसंद आई। आपको कैसी लगी स्टोरी आप हमें कमेंट में बताएं। और काफ़ी ह्यूज रिस्पांस मिला आप लोगों से, हमें अच्छा लगा कि आप लोग को हमारी स्टोरी अच्छी लग रही है ये वीडियो। और अगर आपके लिए हेल्पफुल हुई तो हमें प्लीज़ हमें कमेंट में बताएं कि हाँ आपके लिए हेल्पफुल थी ये वीडियोस, ताकि हम इसे और मोटिवेट हो सकें और कोशिश करें कि और भी आगे ऐसे ही लाते रहें वीडियोस।